दर्शक वाज से करीब डेड़ से दो माह पहले एक गाना सोशल मीडिया पर बहुत वाइरल हुआ था ये गाना था शाहरूखा दीपिका पदुकोर अभिनित पठान मुवी का तो हम बता दें कि इस गाने का जिसका बोल था बेशरम इस गाने में फिल्मा एक सीन वह दीपिका के कॉस्ट्यूम को लेकर विवादों की चर्चा सरयाम रही गाने में दीपिका के ड्रेस के कलर को लेकर भी धर्मगत राजनीती की गई फिल्म के रिलिस को लेकर भी अफवाहों और वीरोधों और नाराजगी का दोर भी चलता रहा और फाइनली 25 जर्मरी को फिल्म पठान रिलीज होकर सिरेमा घरों में लग भी गई फिल्म के सारे शोज हाउसफूल जाने लगे और इन साथ दिनों में पठान मुवी ने सारे रिकॉर्ड ही तोडाले तो बता दे कि पठान मुवी ने महस इन साथ दिनों के अंदर 429 करोर रुपए की बड़ी कमाई कर डाली है हाला कि फिल्म के शुरुवाती विरोध में लोगों ने ये कयास भी लगा लिया था कि इस फिल्म पठान मुवी के फ्लॉप होती ही किंग खान का करियर दाउपर लग जाएगा क्योंकि 57 साल के हो चुके शारु खान ने लंबे अंतराल के बाद ही पठान मुवी साइन की थी फिल्म के सारे शूट काफी महंगे हैं टॉकिस में फिल्म देखने पहुंचे और फिल्म देखकर बाहर निकले दर्शक काफी सेटिसफाई तो नजर आ रहे हैं साथ ही किंग खान की तारिफ दिल से करते नहीं थक रहे हैं अब ही तो पठान देखके आयो मिराथ से इतनी प्यारी मुवी है शारुक खान चार साल पत पहली बार आया हुआ है इतनी सूपर हिट मुवी है मैं तो इस मुवी को खुप दुआ दूगा और जो अपने दिपिका ने जो रोल किये वो भी माशालला क्या रोल किये भाई मानना पड़ेगा बहुत अच्छा मुवी है वो सीन तो भाई देखो दुनिया वाले बहुत चीजे बनाएंगे लेकिन जहां तक मुझे पता है बाई गॉट के बाद भी मुवी इतना हिट हुई है